दोस्तों, yes bank की बात करें तो आने वाले समय में यहाँ पे एक बहुत ज़बरदस्त तेजी आ सकती है। इसके पीछे है बहुत बड़ी वजह, जिसको जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। अब आप देख ही सकते हो कि yes bank को लेकर काफ़ी ब्रोकरेज हाउस है जो लगातार बहुत ज़्यादा निगेटिव कमेंट्स भी देते हैं और लगातार इसकी रेटिंग को भी डाउनग्रेड करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी yes bank लगातार तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। yes bank अपने एटीएम की संख्या को बढ़ा रहे, yes bank अपनी ब्रांच को भी बढ़ा रहे, साथ में अपना बिजनेस बढ़ा है। डिजिटल ट्रांजैक्शन में तो yes bank ने दूसरी बैंकों को बहुत पीछे पछाड़ दिया है और जिस तरह से बिजनेस बढ़ रहा है, प्राइस अभी नहीं बढ़ी है, प्राइस बहुत नीचे है। आप ये समझ ही सकते हो कि ऑलरेडी ये जो स्टॉक जो 24 तक जाके आया, इस समय अगर आप देखें तो आपको 20 के आसपास मिल रहा है। तो क्या इस मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए? क्या एक लंबा नजरिया लेके yes bank में इन्वेस्टमेंट कर लेना चाहिए? क्या ये हमें एक मल्टी बैग रिटर्न दे सकता है? क्योंकि काफ़ी लोग हैं जो इस स्टॉक को लेकर भरोसा भरोसा कर ही नहीं पा रहे और क्योंकि काफ़ी समय से स्टॉक की प्राइस नहीं बढ़ी है। लेकिन क्या आने वाले समय इसमें प्राइस बढ़ने की संभावना बनेगी? क्योंकि पिछले कुछ दिनों से ज़बरदस्त यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ा है। आज ज़बरदस्त डील भी हुई है, उन डील को भी डिस्कस करेंगे, इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से और आगे बड़े फंड हाउस का रुझान क्या है yes bank को लेकर। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बीएसई सेंसेक्स की बात करें तो आज कमाल ही कर दिया। बाजार ने एक ज़बरदस्त उड़ान लगाई है। 66,901 के स्तर पे बीएसई सेंसेक्स आ चुका है, यानी 67,000 के स्तर को छूने को तैयार है। फिर से बाजार अपनी ऑल टाइम हाई की तरफ बढ़ रहा है। 727 पॉइंट की शानदार तेजी, यानी 1.10% अप पर बीएसई सेंसेक्स ने आज क्लोजिंग दिया। और बैंक में तो और भी शानदार तेजी थी। निफ्टी बैंक की बात करें तो 44,566 के स्तर पे 685 पॉइंट की ज़बरदस्त तेजी, यानी 1.56% निफ्टी बैंक दौड़ा। बाजार के मुकाबले निफ्टी बैंक ने अच्छा किया और उतनी ही तेजी निफ्टी प्राइवेट बैंक में भी थी। 23,179 के स्तर पे करीब 1.49% की बम्पर तेजी। अब बड़ी तेजी तो बनी, लेकिन आप देख सकते हो कि आज एफआई ने अपनी जो खरीदारी वो कम की है, ये भी दिख रहा है। आप देखो कि आज एफआई ने 16,041 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट किया। ये इन्वेस्टमेंट पिछले कई दिनों में सबसे शानदार तो है, लेकिन सामने बिकवाली भी बड़ी की है। उन्होंने 15,969 करोड़ की वापस बिकवाली भी कर दी है, तो उनकी खरीदारी का आंकड़ा मात्र 71 करोड़ का पॉजिटिव रह गया है। तो देख सकते हो कि बिकवाली फिर से थोड़ी सी कम होने लगी है, चिंताजनक बात है। वैसे इस महीने में बिकवाली घट के अब 2352 करोड़ के आसपास ही रह गई है, क्योंकि पिछले देख सकते हो कि 5 ट्रेडिंग सेशन से लगातार एफआई खरीदारी कर रहे हैं। ये थोड़ी सी बाजार के लिए राहत भरी खबर है। और आज डीआई ने तो बहुत ज़बरदस्त खरीदारी की। आज डीआई ने 10,922 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट किया, सामने 8,561 करोड़ की उन्होंने बिकवाली किया, तो उनकी जो खरीदारी है वो 2360 करोड़ की पॉजिटिव है। और इस महीने में उन्होंने 13,542 करोड़ का ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट नया कर लिया है। ये बाजार के लिए काफ़ी अच्छी बात है।
अब yes bank की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत हुई 19.85 पर, तो देख सकते हो कि शुरुआत पॉजिटिव हुई। कल की क्लोजिंग 19.75 के आसपास थी। इंट्राडे में 20.45 का हाई भी बना, लेकिन ऊपर के लेवल से कुछ दबाव देखने को मिला। अंत में 19.80 का लो बना और जो क्लोजिंग है वो 19.85 के आसपास, जहाँ पे 0.51% की ही तेजी देखने को मिली। तो बड़ी तेजी के बाद यहाँ पे कुछ दबाव देखने को मिला है। अब आप इसकी परफॉर्मेंस को देख सकते हो। 21 नवंबर को स्टॉक 19.70 के आसपास था, 2.2% की गिरावट हुई। 22 नवंबर की बात करें 2.5% की गिरावट के साथ स्टॉक 19.20 के आसपास आ गया। और अगर हम बात करें 23 नवंबर की तो स्टॉक में एक शानदार तेजी हमने देखी। स्टॉक पहुंचा फिर से 20.15 के आसपास, 4.9% यानी लगभग 5% की शानदार तेजी के साथ। उसके बाद 24 नवंबर को स्टॉक फिर से 19.80 के आसपास आया, 1.7% की गिरावट हुई। और 28 नवंबर की बात करें तो क्लोजिंग 19.75 के आसपास, जहाँ पे 0.3% की गिरावट हुई। तो देख सकते हो कि स्टॉक में अभी भी लोगों का डर बना हुआ है, रिटेल इन्वेस्टर की तरफ से अभी भी बिकवाली हो रही है। अब ये देख सकते हो कि काफ़ी अच्छा प्रदर्शन तो कर चुका है स्टॉक। इंट्राडे में आज इसने फिर से 20 को क्रॉस भी किया। फिलहाल स्टॉक 5 day, 10 day, 20 day, 50 day, 100 day, 150 day और 200 डे मूविंग एवरेज से ऊपर आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। इस समय स्टॉक न तो ओवरबोट जोन में है, न ही ओवरसोल्ड जोन में है। अब प्रभुदास लीलाधर की तरफ से इसमें कहा गया है कि स्टॉक एक देख लो कि डिसेंट रैली में आया है। आप देखो 15.90 के जोन से वो 21.15 के लेवल तक पहुंचा है। और आप देख सकते हो कि इसका एक जोन है 19 का जिसको क्रॉस किया है। यहाँ पे एक आप शॉर्ट टर्म में अच्छी रैली की संभावना बन रही है। तो देख सकते हो कि 20.50 को क्रॉस करने के बाद अगर आप देखें तो यह 22.50 तक स्टॉक पहुंचेगा और वहां से फिर इसके 24 के लेवल देखने को मिल सकता है, यानी 24 तक स्टॉक जा सकता है। 19 का आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना है, तो फिर यहाँ पे अगर आप खरीदारी करेंगे तो आपको 24 का टारगेट देखने को मिल सकता है। शॉर्ट टर्म में आप यहाँ पे पैसे कमा सकते हैं। आनंद राठी की तरफ से मेहुल कोठारी का कहना है कि yes bank इस समय एक रेंज को ब्रेकआउट कर चुका है, तो 19.50 को पार करने के बाद आप देखो तो उसको 22 और फिर 24 के टारगेट देखने को मिल सकते हैं आने वाले सप्ताह में। डाउन साइड में सपोर्ट जो है वो 17 का है, तो आप उस सपोर्ट से मजबूती के साथ बने रहे तो आपको 24 का टारगेट देखने को मिल सकता है, यानी शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका आया है। अरिहंत कैपिटल के मिलन वासुदेव का कहना है कि जितना मिले स्टॉक आप 18 से 19 की रेंज में एक्यूमुलेट कीजिए, यानी खरीदारी कीजिए। आने वाले समय में 21 का इसका रजिस्टेंस है, इसको पार करने के बाद एक अच्छी अपसाइड देखने को मिल सकती है। टिप्स टू ट्रेड के अभिजीत का कहना है कि इसका जो नेक्स्ट रजिस्टेंस है 21.1 का है। शॉर्ट टर्म में अगर आप देखें तो जो ट्रेडर्स हैं उनको प्रॉफिट बुक करना चाहिए करंट लेवल से, और 19 से नीचे जाएगा तो फिर इसमें 15.8 का नियर टर्म रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है, यानी इसमें गिरावट की संभावना बनती है। अगर ये 21 के ऊपर क्रॉस हो जाता है, उसको इसको रेजिस्टेंस को पार कर लिया तो फिर 23.40 के नियर टर्म में टारगेट देखने को मिल सकते हैं। कुल मिला के इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है।
अब यहाँ पे जो देख सकते हो कि जो बड़ी अपडेट निकल के आई है कि ICICI securities India financial conference जो हुई है 2023, जिसमें आप देखें तो सुनील परनामी ने जो हेड है इन्वेस्टर रिलेशन yes bank के, उनकी तरफ से जो कहा गया है कि yes bank ने काफ़ी कुछ अचीव किया है और इस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये बातें निकल कर आई है yes bank ने मजबूती दिखाई है। आप देखें तो उनकी एसेट क्वालिटी में बहुत ज़्यादा सुधार हुआ है, बिजनेस काफ़ी अच्छा है। इस समय देखें तो तेज़ी से बढ़ने वाली ये बैंक दिखाई दे रही है। ऐसे में इसमें आप समझ सकते हो कि yes bank और भी बहुत कुछ अचीव करेगी। yes bank ने अपने एनपीए से छुटकारा पा लिया है। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की तरफ से जो कहा गया उसमें उन्होंने यहाँ पे जो नोट दिया है कि आईसीआईसीआई yes bank इस समय 50-50% अपना एमएसएमईज और रिटेल सेगमेंट के बिजनेस को मेंटेन किए हुए काफ़ी अच्छा उनका इस समय जो बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा, कॉर्पोरेट लोन प्रोवाइड इस समय नहीं करे, जिसकी वजह से यहाँ पे एनपीए बना था। तो इस समय जो बिजनेस है वो काफ़ी सेफ और सिक्योर दिखाई दे रहा है yes bank का। तो काफ़ी संभावना पॉजिटिव दिखाई दे रही है yes bank के लिए। yes bank आने वाले समय अच्छा करते हुए दिखाई देगी। अब चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ। तो सुबह नौ बजकर अठारह मिनट पर ट्वेंटी पॉइंट वन जीरो की प्राइस से फोर्टी लाख एटी टू थाउजेंड शेयरों की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। फिर नौ बजकर तेईस मिनट पर ट्वेंटी पॉइंट टू फाइव की प्राइस से forty lakh fifty three thousand शेयरों की बिकवाली हुई। उसके बाद नौ बजकर उनतीस मिनट पर ट्वेंटी पॉइंट थ्री जीरो की प्राइस से twenty four lakh seventy four thousand शेयरों की एक ज़बरदस्त खरीदारी हुई। तो उसके बाद अगर आप देखें तो दो बजकर बत्तीस मिनट पर नाइनटीन पॉइंट एट फाइव की प्राइस से twenty six lakh seventy three thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। उसके बाद दो बजकर चौवालीस मिनट पर नाइनटीन पॉइंट नाइन जीरो की प्राइस से forty one lakh thirty nine thousand शेयरों की बिकवाली हुई। तो उसके बाद दो बजकर उनपचास मिनट पर नाइनटीन पॉइंट एट फाइव की प्राइस से twenty two lakh sixty thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। फिर तीन बजकर नौ मिनट पर नाइनटीन पॉइंट एट फाइव की प्राइस से forty seven lakh ninety seven thousand शेयरों की बिकवाली हुई। तो यहाँ पे देख सकते दोनों तरफ का माहौल बना हुआ है। कुछ बड़े फंड हाउस इस समय बिकवाली भी करे तो बड़े फंड हाउस की जम के खरीदारी भी हो रही है। एक तरह से देखें तो ये लॉन्ग टर्म में निवेश का सही मौका है। बाजार में भी तेजी बनने लगी है, एफआई बाजार में लौट के आए। ऐसे में yes bank का स्टॉक जो बिल्कुल नहीं दौड़ा, आने वाले इसमें एक शानदार तेजी बता सकता है, क्योंकि ऑलरेडी ये स्टॉक 400 के आसपास हुआ करता था 2020 के पहले। और अब जैसे कि yes bank का बिजनेस पटरी पे आ चुका है, मैनेजमेंट ने जो कोशिश की उसका अब फ़ायदा देखने को मिल रहा है। तो आने वाले इसमें डेफिनेटली स्टॉक कमाल करेगा और डिप में खरीदारी का ये अच्छा मौका है। सारे स्टॉक दौड़ चुके हैं, yes bank नहीं दौड़ा है, तो ये भी डेफिनेटली आने वाले इसमें एक अच्छा रिटर्न आपको दे सकता है। तो लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश आपको कर लेना चाहिए yes bank में। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.